एक प्याज के 4 टुकड़े करें और उसे 20 से 30 मिनट के लिए पानी में उबालें। पानी के ठंडे होने के बाद एक कपड़े या स्पॉन्ज को उसमें डुबा के दाग वाले हिस्से पे धीमे हाथों से घिसें और फिर साबुन के पानी से साफ कर लें। 3 चम्मच बेकिंग सोडा और पानी को एक बर्तन में डाल के उबाल लें। लिक्विड डिश वॉश की कुछ बूंदें इसमें मिला दें। अब एक स्पॉन्ज को इस मिश्रण में डुबाएं और दाग वाले हिस्से को अच्छे से घिसें। जब दाग निकल जाए तो पानी से धो लें। नींबू के कुछ टुकड़े लें और दागों पे तब तक घिसें जब तक दाग साफ ना हो जाए। नींबू में पाई जाने वाली एसिड से ये दाग आसानी से निकल जाते हैं। फिर साबुन के पानी से धो लें।